नमस्कार दोस्तों, मैं अतुल शर्मा एक बार फिर स्वागत करता हूं आपका अपने इस एजुकेशनल चैनल Agriculture Gurudev पर। दोस्तों, आज लास्ट वीडियो में हमने फसलों का वर्गीकरण पढ़ा था और उसको ही हम कंटिन्यूस करेंगे। और इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में हमें बताएं और अगर कोई डाउट है तो भी आप कमेंट बॉक्स में उसको लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा था और on the basis of season हमने पढ़ लिया था। दूसरा क्लासिफिकेशन जो था on the basis of life cycle, उसको हम आज कंप्लीट करेंगे। Basis of life cycle, life cycle के आधार पर जो आपका जो क्रॉप्स होती हैं वो तीन तरह की होती हैं। लाइफ साइकिल के आधार पर कितने तरह की होती हैं? तीन तरह की। पहली क्रॉप्स है एनुअल क्रॉप्स। पहली क्रॉप्स कौन सी क्रॉप्स कहलाती हैं? Annual crops. एनुअल क्रॉप्स ऐसी क्रॉप्स होती हैं जो क्रॉप अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेती हैं एक वर्ष में, उन क्रॉप्स को कहा जाता है एनुअल क्रॉप्स। ठीक है, जो अपना कंप्लीट लाइफ साइकिल वन ईयर में पूरा कर लेती है, मतलब सीड के बोने से लेकर जर्मिनेशन से लेकर दोबारा सीड बनने तक के प्रोसेस को बोलते हैं लाइफ साइकिल। तो पूरी लाइफ साइकिल वो क्या कर लेती है, एक साल में कंप्लीट कर लेती है ना। लाइफ साइकिल को आप ऐसे समझिएगा, मान लीजिए सबसे पहले हमने बीज को बोया, बीज को बोया तो बीज क्या करेगा, ग्रो करेगा, जनरेशन करेगा। जनरेशन के बाद आगे जाएगा बीज, तो वो बीज जाएगा फ्लावरिंग स्टेज में। फ्लावरिंग स्टेज में उसमें परागण वगैरह होगा और उसके बाद बीज बनेगा। तो बीज बनने से लेकर, बीज बनने से, यहाँ बीज बोया था तो बीज बनने से लेकर दोबारा बीज बनने तक की प्रोसेस जो होती है उसे क्या कहते हैं, लाइफ साइकिल। तो ऐसे प्लांट्स जो प्लांट्स वन ईयर में, एक साल में अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेते हैं, ऐसे प्लांट्स को कहा जाता है एनुअल प्लांट्स। क्लियर है? आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट होते हैं अपने बाइनियल। बाइनियल का मतलब होता है, बाय का मतलब होता है दो, यानी कि ऐसे पौधे जो दो वर्ष से अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, बाइनियल कहते हैं। ठीक है, जैसे आप ये जो प्लांट होते हैं बाइनियल, वो क्या करते हैं, कंप्लीटली वन ईयर जो होता है वो वेजिटेटिव ग्रोथ करते हैं। <coughs> एक साल तक क्या करते हैं, वेजिटेटिव ग्रोथ करते हैं और नेक्स्ट ईयर जो होता है उन, उनमें फ्लावरिंग आता है या उसमें कहें परागण की क्रिया होती है और उनमें बीज बनते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसके अलावा तीसरा जो है वो आता है पेरेनियल, मतलब ऐसे पौधे जो दो वर्ष से अधिक समय में, जो दो वर्ष से अधिक समय में लाइफ साइकिल लंबी हो सकती है, तो दो, जो पौधे दो वर्ष से अधिक समय अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं उन्हें कहते हैं पेरिनियल। ठीक है दोस्तों, तो समझ में आ गया होगा कितने होते हैं लाइफ साइकिल के आधार पर। एनुअल यानी कि ऐसे पौधे जो वन ईयर में अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेते हैं एनुअल कहलाते हैं, जो दो साल में करते हैं उन्हें बाइनियल कहते हैं, और जो मोर देन टू ईयर करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, पेरेनियल। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। जो एनुअल प्लांट होते हैं उनके एग्जाम्पल होते हैं ऑल सीजनल क्रॉप्स। जितनी भी सीजनल क्रॉप्स हैं चाहे वो रबी की हो, खरीफ की हो या जायद की हो, वो सारी ही सीजनल क्रॉप जो है वो एनुअल प्लांट के अंतर्गत आती हैं। बाइनियल में अगर बात करते हैं तो ओनियन है, कैबेज है, कैरेट है, बीट्स है, टर्निप्स है, ये सारी जो हैं फसलें जो है वो एनुअल के एग्जाम्पल, सॉरी बाइनियल के एग्जाम्पल हैं। दोस्तों मैं आज आपको एक बहुत अच्छी बात बताने वाला हूँ, जो ओनियन है, ओनियन की अगर हम बात करें तो onion 60 days to 150 days, maximum 150 days में जो है वो हम इसकी हार्वेस्टिंग कर लेते हैं। अगर इसकी हार्वेस्टिंग हम 60 से लेकर 150 दिन में कर लेते हैं, फिर ये क्रॉप्स बाइनियल क्यों है? हम एक बात कह रहे हैं आपको, अभी हमने कहा कि ऐसी क्रॉप्स जो दो वर्ष में अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करती है उन्हें बाइनियल कहते हैं, और दूसरी ओर हम कह रहे हैं कि ओनियन जो है उसकी हार्वेस्टिंग हम 60 डेज टू 150 डेज कर लेते हैं। अगर 60 से लेकर 150 दिन में कर रहे हैं, यानी कि मैक्सिमम 5 मंथ के अंतर्गत, 5 महीने के अंतर्गत हम उसको क्या कर रहे हैं, हार्वेस्ट कर रहे हैं, और हम दूसरी ओर कह रहे हैं कि ये क्रॉप जो है वो बाइनियल क्रॉप्स है। आप किसी भी बुक को पढ़ोगे वो ये कहेगी कि ओनियन, कैबेज, कैरोट, बीट्स ये सारी ही क्या है, बाइनियल क्रॉप्स हैं। लेकिन अगर हम बात करें इनकी हार्वेस्टिंग की तो इनकी हार्वेस्टिंग हम जल्दी कर लेते हैं। तो दोस्तों इस कंसेप्ट को आज बहुत अच्छे से समझिएगा, किसी भी बुक में आपको ये कंसेप्ट नहीं मिलेगा और <clears throat> हो सकता है अभी तक आप इस कंसेप्ट से अनभिज्ञ हो। दोस्तों ओनियन को अगर हम प्रोड्यूस कर रहे हैं तो हमारे यहाँ जो ओनियन है वो ओनियन को हम बल्ब के लिए प्रोड्यूस करते हैं, और हम बात कर रहे हैं सीड प्रोडक्शन की, जो कि हमारे यहाँ नहीं होता, नॉर्थ इंडिया में नहीं होता। ये ओनियन, कैबेज ये जो हैं वो कोल्ड क्रॉप हैं, कोल्ड सीजन क्रॉप हैं, ठंडे प्रदेशों में होती हैं। ये क्या करती हैं, जो हम बल्ब यूज करते हैं प्याज का, वो सीड नहीं है। ये बल्ब के बाद जीर्णता में चली जाती हैं, सुसुप्तावस्था में चली जाती हैं, और कुछ समय बाद वो दोबारा से निकलकर उसमें क्या होता है, बीज बनते हैं। तो ये पूरी कंप्लीट लाइफ साइकिल होने में इसे 2 वर्ष लग जाते हैं। इसलिए ओनियन, कैबेज, कैरोट ये सारी ही जो है वो बाइनियल क्रॉप्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं पेरिनियल की, ये बहुवर्षीय। तो बहुवर्षीय में जो है वो वेजिटेबल्स आती हैं कुछ, और कुछ सीजनल फ्रूट्स वगैरह आते हैं, है ना, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है हमारा बॉटनिकल क्लासिफिकेशन, ये सिर्फ फैमिलियर क्लासिफिकेशन भी कहते हैं। On the basis of family, family के आधार पर क्लासिफिकेशन, या हम कहें बॉटनिकल क्लासिफिकेशन। ये क्लासिफिकेशन बहुत सारे तरीके का होता है, बहुत सारी फैमिली है, लेकिन हमने इसमें केवल छह फैमिलियों को आपके सामने लिया है। बात करते हैं पहले फैमिली की, जो है ग्रेमनी, घासकुल। कौन सी फैमिली है? ग्रेमनी या घासकुल। इसके अंदर आते हैं वीट आता है, बार्ले आता है, rice, maize, oat, sugar cane, sorghum and grasses. ये सारी आपने पढ़ रखी होंगी, ठीक है। दूसरी बात करें लेग्यूमिनेसी की, तो लेग्यूमिनेसी में आता है field bean, lupin, Chickpea, pea, lentil, fenugreek, alfalfa, soybean और पीनट। ऐसी बहुत सारी क्रॉप्स आप जानते हो फली वाली फसलें लेगुमिनेसी कुल के अंतर्गत आती हैं, ठीक है, इन्हें दलहनी फसलें भी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं क्रूसीफेरी की। तो क्रूसीफेरी आपको पता है अच्छे से, क्रूसीफेरी क्या होता है, जो आपके सरसों वर्गीय है ना या गोभी वर्गीय फसलें हैं, इसमें आते हैं कैबेज, रेडिश, मस्टर्ड, टर्निप, ये सारी किसमें आती हैं, क्रूसीफेरी में, ठीक है। इसके साथ ही हम बात करें मालवेसी की, तो मालवेसी में आपकी भिंडी आती है, है ना, कॉटन आता है, हिबिस्कस आता है, तो ये सारी मालवेसी में आती हैं। इसके बाद कंपोजिटी, तो कंपोजिटी में सनफ्लावर है, सेफ्लावर है, ठीक है, क्राइसेंथेमम है, एस्टर है, मैरीगोल्ड, डेंसी, ये सारी किसमें आती हैं, कंपोजिटी में। इसके बाद बात करें सोलनेसी की, तो पोटैटो, टोमेटो, टोबैको, ये सारी किसमें आती हैं, सोलनेसी में। इसके अलावा ब्रिंजल आता है, ये सारी सोलनेसी में आती हैं, ठीक है। तो <clears throat> दोस्तों ये बॉटनिकल क्लासिफिकेशन है, जल्दी से अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में इसको आप पढ़ लेना, ठीक है। <clears throat> चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा है, आ, हमने थोड़ा सा एक स्लाइड ली है। इस स्लाइड में हम आपको ग्रेमनी और लेग्युमिनेसी कुल जो ये जो कुल हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो हमने आपको ये कंपैरेटिवली अध्ययन करने के लिए हमने एक स्लाइड बनाई है ग्रेमनी और लेग्युमिनेसी कुल की। तो देखिए कंपैरेटिवली अध्ययन करते हैं। They mostly herbaceous herbaceous plant, जो ग्रेमनी कुल के पौधे होते हैं वो मोस्टली हर्ब वाले होते हैं, मतलब उनका जो अपर पार्ट होता है यानी कि एरियल पार्ट होता है वो ज़्यादा फैला हुआ होता है, ठीक है। इसके बाद स्टेम यूजुअली होलो, इसका जो स्टेम होता है वो कैसा होता है, होलो होता है, यानी कि उसके स्टेम के अंदर जो होता है वो खोखला होता है, made up of nodes and internodes, और इसमें जो तना है वो, वो क्या बनाता है, नोड्स और इंटरनोड्स बनाता है। आपने देखा होगा जो ग्रेमनी कुल के तने होते हैं उनके ऊपर गांठें पाई जाती हैं, है ना। आपने देखा होगा ग्रेमनी कुल का, मान लीजिए ये ग्रेमनी कुल का पौधा है, मान लीजिए गन्ना ले लीजिए या आप कुछ भी ले लीजिए, गन्ने के अलावा आप इसको ले सकते हैं बाजरा, ज्वार, गेहूँ, आप किसी भी ग्रेमनी कुल के पौधे पर जाएंगे तो जो पौधा है वो पौधा क्या करता है, यहाँ पौधे पर ये ऐसी गांठें पाई जाती हैं। क्या होता है, ऐसी गांठें पाई जाती हैं, तो इन गांठों को कहा जाता है नोड्स, और नोड्स के बीच में जो जगह होती है उसे क्या कहा जाता है, इंटरनोड्स। ये तो हो गए हमारे नोड्स, और इसके बीच में जो जगह है उसे क्या कहेंगे, इंटरनोड्स, ठीक है। तो ये क्लियर है, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए <clears throat> उसके बाद लिखा हुआ है लीव्स आर अल्टरनेट. लीव्स जो होती हैं वो अल्टरनेट होती हैं, यानी कि अगर जैसे आपका ये दोबारा से मैं एक बार बना देते हैं, अगर ये कोई प्लांट है आपका, तो इस प्लांट में बात करें इसकी अगर लीव्स की, तो अगर एक लीव्स यहाँ होगी तो दूसरी लीफ कहाँ होगी, यहाँ, फिर इसके बाद नेक्स्ट लीफ यहाँ होगी, नेक्स्ट लीफ, मतलब अल्टरनेट होती है। एक यहाँ पे है तो इसके साथ में यहाँ नहीं होगी, इसको अल्टरनेट करते हुए एक लीव्स होगी। तो लीव्स कैसी होती है, अल्टरनेट होती हैं विद पैरेलल बेंस, और इस पर जो बेंस होती हैं इस पर इस तरह की पैरेलल बेंस होती हैं, ठीक है। तो ये अभी आपको समझ में आ गया होगा लीव्स पर कैसी होती है, पैरेलल बेंस होती है। तो अगर आपको क्लियर हो गया है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट लिखा हुआ है द रूट्स आर फाइब्रस, और इसकी जो जड़ें होती है वो कैसी होती है, फाइब्रस होती है, फाइबर के जैसी होती है ना, पतली पतली होती है, तंतुनुमा होती है। The flower are perfect and at the top of plant, जिसका फ्लावर जो है परफेक्ट होता है, पूर्ण फ्लावर होता है, और इसका जो फ्लावर है वो कहाँ होता है, top of the plant, plant के टॉप पर होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अगर हम यही लेगुमिनेसी की, तो it rank next to importance to grass family, मतलब ग्रास फैमिलीज के बाद सेकंड नंबर पे जो इंपॉर्टेंस रखता है वो लेगुमिनेसी फैमिली रखता है। यहाँ मैं आपको बताना भूल गया, ये ग्रेमिनी जो फैमिली है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है क्रॉप प्रोडक्शन के अंतर्गत। दूसरी बात करें, leaves are component with nettled veins, इसकी जो लीव्स होती हैं, यही हम बात कर रहे थे, अगर इसकी जगह अगर हमारा कोई लेगुमिनेसी पौधा होगा तो लेगुमिनेसी पौधे में जो लीव्स होती है वो इस तरह से होती हैं, मतलब जो लीव्स होती हैं वो अटैच होती हैं, है ना। और उसके बाद इसकी जो बेंस होती हैं वो रेटल्ड होती हैं, इसमें मतलब कहीं से भी ऐसी सराएं फैली होती हैं, ठीक है। इसके बाद fruits in a pod that contain one or more seed, इसके जो फ्रूट होते हैं वो पॉड में होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। लेगुमिनेसी का नाम ही इसी पॉड के वजह से लेगुमिनेसी है। तो इसके जो सीड होते हैं वो पॉड में होते हैं और इस पॉड के अंदर एक सीड या एक से ज़्यादा सीड्स हो सकते हैं, ठीक है। Roots are tap root, they have nodules, जिसकी जड़ें होती हैं वो टैप रूट होती हैं और इसमें क्या पाए जाते हैं, नोड्यूल्स पाई जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी जड़ों में नोड्यूल्स पाई जाती हैं। जबकि अगर हम यही बात करते हैं ग्रेमनी की, तो ग्रेमनी के पौधे की एरियल पार्ट में यानी कि तने में नोड्स पाई जाती हैं, ठीक है। They will remove more nitrogen from the soil than non legume crops. ये जो होता है, ये पौधे जो होता है सॉइल में क्या करते थे, नाइट्रोजन को छोड़ देते हैं, किसकी कंपेयर में, ग्रेमनी फसलों की कंपेयर में ज़्यादा छोड़ देते हैं। या दूसरी बात भाषा में हम कहें तो जो लेग्यूम ग्रेमनी क्रॉप्स होती हैं वो नाइट्रोजन का ज़्यादा कंजप्शन करती हैं, बल्कि ये नाइट्रोजन का कम कंजप्शन करती हैं, ठीक है। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा और जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट जो हमने क्लासिफिकेशन किया है वो किया है इकोनॉमिकल क्लासिफिकेशन, या हम कहें इसको व्यावसायिक क्लासिफिकेशन, है ना, आर्थिक वर्गीकरण। तो आर्थिक वर्गीकरण में cereals, legumes, sugar crops, oil crops, fibre crops, ये हमने वर्गीकरण किया है। अगर बात करें सीरियल्स में तो वीट, ओट, बार्ले, यानी कि जो ग्रेमनी कुल की फसलें थी वो किसमें आती हैं, सीरियल्स में आती हैं। लेग्यूम की क्रॉप्स हम आपको बता चुके हैं, ठीक है। उसके बाद बात करें शुगर क्रॉप्स की, तो ऐसी फसलें जिनसे शुगर प्राप्त होती है, शक्कर प्राप्त होती है, जिसमें क्या आता है, शुगर बीट आता है और शुगर कैन आता है, ये भी आप अच्छे से दोस्तों जानते होंगे। इसके बाद देखते हैं ऑयल क्रॉप्स की, तो ऑयल क्रॉप्स में ऐसी फसलें जिनसे तेल लेते हैं, यानी सोयाबीन, पीनट, ठीक है, सनफ्लावर, सेफ्लावर, मस्टर्ड यानी कि रैप ईटीसी इसमें आती हैं, ठीक है। फाइबर क्रॉप्स में क्या आता है, फ्लैक्स आता है और जूट आती है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट अगर हम देखें तो fodder crop, rubber crops, tuber crops, root crops और मेडिकल क्रॉप्स, ठीक है। एक बार इनको समझ लेते हैं। फॉडर क्रॉप्स क्या होती है? ऐसी फसलें जिनको हम चारे के रूप में यूज करते हैं, ठीक है, जिनको हम पशु, पशुओं के चारे के रूप में यूज करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? फॉडर क्रॉप। जैसे अल्फा अल्फा हो गया, शोरगम हो गया, सूडान घास हो गया, ग्रास पी हो गई, नेपियर ग्रासेस हो गई, है ना। बात करते हैं ट्यूबर क्रॉप्स की, तो ट्यूबर क्रॉप्स में आता है पटेटो आता है और अदर्स, है ना। रूट्स में शुगर बीट आता है जिसकी हम जड़ों का इस्तेमाल करते हैं। ट्यूबर आपको पता है इज अ फॉर्म ऑफ, इसका स्टेम का एक फॉर्म होता है ट्यूबर। मेडिकल क्रॉप्स में आता है क्लस्टर बीन आती है, है ना, और ऐसी कुछ फसलें आती हैं। स्टिमुलेटिंग क्रॉप्स क्या होती हैं? ऐसी फसल जो उत्तेजना पैदा करती हैं, उत्तेजक फसलें होती हैं ना, इस जैसे टोबैको हुआ, टी हुआ, इसी नशे वाली फसलें भी कहते हैं, कॉफ़ी ईटीसी, ठीक है। Classification of according to special purpose, कुछ स्पेशल पर्पज से हमने क्लासिफिकेशन किया है इसका। Cash crop, cash crop देखिए कैच को समझिएगा। कैच को समझने के लिए आप, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, उसका अगर आप समझेंगे तो बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। आपने क्रिकेट या तो आप खेलते होंगे या आप क्रिकेट को देखने में इंटरेस्टेड रहे होंगे, तो आपने क्रिकेट में एक शब्द आता है कैच। क्या होता है, आप कहीं फील्डिंग कर रहे होते हैं और वहां से एक बॉल निकल के आती है तो आप उसको क्या करते हैं, कैच कर लेते हैं कि कहीं आपसे छूटकर दूसरी जगह न चली जाए। एक सिंपल सा कंसेप्ट समझिएगा। क्या करते हैं, हम लोग खड़े होते हैं और फील्डिंग कर रहे होते हैं, वहां से अगर कोई बॉल आती है तो हम उसको कोशिश करते हैं उसको कैच कर लें जिससे वो निकले ना, ठीक है। सेम कंसेप्ट कैच क्रॉप का यहाँ होता है। क्या होता है कि मान लीजिए हमने कोई सीजनल फसल यहाँ पे, मान लीजिए हमने यहाँ पे कोई सीजनल फसल ग्रो की, ठीक है, और किसी कारणवश ये फसल ग्रो नहीं हो पाई। जैसे मान लीजिए हमने कोई फसल लगाई, उसके बाद ज़्यादा पानी बरस गया या पानी नहीं बरसा, ठीक है, या इसके अलावा क्या हो सकता है इस पर कोई इंसेक्ट का प्रकोप हो गया है, कोई डिजीज लग गई तो ये क्रॉप नष्ट हो गई। दो कारण हो सकते हैं, या तो हमने क्रॉप लगा नहीं पाई या क्रॉप नष्ट हो गई, ठीक है। तो जब तक हम दूसरी फसल लगाने के लिए हमारे पास टाइम आएगा तब तक हम इस फसल को, सीजनल क्रॉप को लेने में लेट हो गए होंगे और नेक्स्ट जो हमारा टाइम है उसको आने में भी टाइम है। मान लीजिए यहाँ हमने खरीफ में कोई फसल लेने वाले थे, लेकिन वो फसल या तो हम किसी कारणवश बो नहीं पाए, यानी कि या फिर बोने के बाद वो फसल नष्ट हो गई। तो अब क्या होगा, अब नेक्स्ट फसल को हम यहाँ लेके जाएंगे, ठीक है। जब नेक्स्ट फसल को यहाँ लेके जाएंगे तो ये बीच में जो इतना टाइम छूटा हुआ है, इस टाइम में, ये टाइम जो छूटा हुआ है, इस टाइम ऑफ पीरियड में हम कोई ऐसी फसल लगाते हैं जो कम अवधि वाली होती है, जिससे बीच का जो छूटा हुआ टाइम है उसे हम कैच कर लेते हैं। इस तरह की फसल को कैच क्रॉप कहा जाता है। देखिए आप थ्योरी पढ़ते हैं, these crops are usually to substitute crops that have failed on account of unfavourable conditions, they are usually quick growth crops such as rye and millets, ठीक है।
इसके बाद करते हैं अगर हम cash crop, वो ये कह रहे हैं कि ऐसी फसल जिसको हम मार्केट में बेचने के लिए यूज करते हैं, ये कौन सी फसल से डिफरेंस होती है? ऐसी फसल जिसका हम पर्सनली यूज करते हैं या अपने घरों में एनिमल्स को खिलाने के लिए यूज करते हैं। देखिए सीधा सीधा सा मैं आपको समझाता हूँ, समझ लीजिएगा। जैसे मान लीजिए गन्ने की हमने हाँ खेती की, अगर हम गन्ने की खेती कर रहे हैं तो गन्ने की खेती, अगर हम गन्ने की खेती यहाँ पे कर रहे हैं तो गन्ने को हम काट कर कितना घर पे ला सकते हैं, जितना हम थोड़ा सा यूज करेंगे। ऐसा नहीं कि उसको हमने स्टोर करके रख लिया कि हम उसको पूरा साल यूज करेंगे। उसको क्या करते हैं, हम ज़्यादातर गन्ने को वहीं पर बेच देते हैं, कैश ले लेते हैं, नकदी ले लेते हैं उसके बदले में। ऐसी फसलों को क्या कहते हैं, नगद क्रॉप फसल कहते हैं। जैसे मान लीजिए सब्जी अगर हम उगा रहे हैं तो सब्जी को हम अपने यहाँ स्टोर करके नहीं रखेंगे साल भर के लिए, उस सब्जी को क्या करेंगे, मंडी में बेच देंगे। तो उस ऐसी फसल जिसको हम तुरंत बेचकर पैसा कमा लेते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, cash crop कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं कवर क्रॉप। कवर क्रॉप क्या होती है, ऐसी फसलें, these crops are planted to provide a cover from the soil and prevent erosion such as clover and rye. ऐसी फसलें जिसको हम क्या करते हैं, भूमि को जो प्रोटेक्ट करके रखती हैं, भूमि को कवर करके रखती है, जिसको सॉइल इरोजन ना हो, ऐसी फसलों को क्या कहा जाता है, कवर क्रॉप कहा जाता है। ठीक है, ग्रीन मैन्योर क्रॉप का क्या है, ऐसी फसलें जिनको हम हरी अवस्था में उगाते हैं और हरी अवस्था में ही खेत में दबा देते हैं, जिससे वो क्या करती हैं, खेत में ऑर्गेनिक मैटर को और <coughs> न्यूट्रिएंट्स की न्यूट्रिएंट्स की मात्रा को बढ़ा देती हैं। ऐसी फसलों को हम क्या कहते हैं, green manuring crops. Companion crop, in this case a crop can be intercrop. वो कह रहे हैं इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, क्रॉप्स को इंटरक्रॉप करते हैं। इंटरक्रॉप का मतलब क्या होता है, जब दो या दो से अधिक फसलों को एक खेत में बोया जाता है तो उस तरह की फसलों को क्या कहते हैं, इंटरक्रॉप कहते हैं। With another one and each crop. वो ये कहना है कि जब किसी फसल के साथ में हम कोई दूसरी फसल उगाते हैं और उन दोनों फसलों को सेपरेटली हार्वेस्ट करते हैं, अलग अलग काटते हैं। कॉटन के साथ में हम क्या लगा सकते हैं, ओनियन या गार्लिक को लगा सकते हैं। ऐसे ही सोयाबीन के साथ में कैसे लगा सकते हैं, मेज को लगा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद करें साइलेज क्रॉप। ऐसी क्रॉप्स जिसका उपयोग हम पशु को चारे के लिए करते हैं, या हम ये कहें कि ऐसी क्रॉप्स जो हल्की किण्वन से किण्वित होकर जिनको हम लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं, उन्हें साइलेज क्रॉप्स कहा जाता है। साइलेज क्या होता है, एक तरह से प्रोसेस्ड फूड मटेरियल है पशु के लिए। ठीक है, तो धन्यवाद दोस्तों, ये था आज का वीडियो।